बात करेंगे क्या हाल चल रहे हैं crypto market के, crypto बाज़ार के और क्या लेटेस्ट अपडेट्स आ रहे हैं वो भी कवर करेंगे। लेकिन सबसे पहले अगर आप ये पिक्चर देखते हैं, ये कुछ हफ्तों की यानी 2023 जनवरी मंथ से लेके अब तक की पिक्चर है। और ये जो वीक चल रहा है अभी, ठीक है, क्योंकि वीकेंड्स का टाइम आ रहा है, वीकली क्लोजिंग का टाइम आ रहा है और इस वीक bitcoin ने नया हाई लगा दिया। तो आप देखो 2023 से हम शुरू हुए थे, ये पहली कैंडल जो पंप आया पहले फर्स्ट वीक पंप वाला वीक रहा, उसके बाद पंप आते आते आप देखो सात महीने मार्केट यहाँ पे घूमी और अक्टूबर से पंप लिया bitcoin ने, कहाँ तक आ गए, चौबीस हज़ार से पचास हज़ार के करीब पहुँच गए, फोर्टी नाइन थाउजेंड डॉलर के करीब पहुँच गए। तो अभी प्राइस आप देखेंगे forty four thousand eight hundred dollar है। क्यों? क्योंकि कल गेम हुआ, कल बहुत कुछ हुआ है, bitcoin का स्पॉट ईटीएफ का अप्रूवल मिला और पंप डंप यहाँ पे लिक्विडेशंस bitcoin ने कर दिए लॉन्ग्स वालों के, जो 45, 46 पे आके लिक्विडेशन क्विक कर दिए थे, लेकिन वह यहाँ से जो ट्रेड्स लग रहे थे ऊपर के उनको भी लिक्विडेट कर दिया। तो बस एक लिक्विडेशन गेम हो गया, लेकिन कहीं ना कहीं पचास हज़ार डॉलर अभी बाकी है, वो जल्दी दिखेगा। गेम चलते रहेंगे, लेकिन गेम के साथ साथ क्या होगा, पंप देखने को मिलता रहेगा। अभी फ़िलहाल फिफ्टी थाउजेंड डॉलर का तो टारगेट है, उसके बाद जैसे ही डंप का कोई सिनेरियो बनेगा तो डिस्कस करेंगे। तो पचास हज़ार के दर्शन bitcoin हमको जल्दी करा सकता है। डिप आ गया और डिप का मौका मिस नहीं होना चाहिए। फोर्टी फोर थाउजेंड डॉलर पे इस टाइम पे bitcoin आ चुका है, ठीक है, जो कि अच्छा खासा डिप है और यहाँ पे एक बाइंग बन सकती है, ठीक है। और उम्मीद है यहाँ पे कल परसों फिर से हम 46, 47, 48 तक वापस जा सकते हैं, ठीक है, कल परसों। और वीकली कैंडल क्लोजिंग का टाइम है, तो अभी कैंडल क्लोजिंग में टाइम है और वीकली कैंडल क्लोजिंग से पहले यहाँ पे गेम हो गया, तो अभी कहीं ना कहीं ये क्लोजिंग हमको थोड़ी सी ऊपर ही देखने को मिल सकती है। तो मार्केट के अंदर अगर आप मोस्टली देखेंगे, आज के टॉप गेनर्स की लिस्ट देखेंगे तो वो यहाँ पे क्या है, मोस्टली आप देखो ऑल्ट कॉइन्स हैं, ठीक है, ऑल्ट कॉइन्स अच्छे खासे पंप हो रहे हैं, कल से पंप हो रहे हैं। प्रॉस है सबसे ऊपर, सुई ने 1.2 डॉलर के लेवल हिट कर लिया है। सुई नेटवर्क का टीवीएल पिछले कुछ महीनों में 2023 में काफ़ी अच्छा बढ़ रहा था, हम कंटिन्यू इसके ऊपर डिस्कशन कर रहे थे और आज सुई का प्राइस रुकने का नाम नहीं ले रहा है, मतलब धीरे धीरे मूवमेंट अच्छा आ चुका है, क्योंकि एक डॉलर से नीचे ट्रेड कर रहा था 0.67 की रेंज, आज 1.2 पैसा डबल किया अपने होल्डर्स का ऑलमोस्ट। पीपल चल रहा है, अच्छा पंप आया 400% रिसेंटली और कंटिन्यू कुछ दिनों से गेनर लिस्ट में। जेन, एफ टी टी, ब्लर है, ई एन एस, मोस्टली अगर आप देखेंगे सारे ऑल्ट कॉइन्स है, एन एफ पी और ऑप्टिमिज्म।
अब जहाँ 17 मिलियन डॉलर के लिक्विडेशन होते हों लॉन्ग्स वालों के, तो bitcoin क्यों नहीं करेगा। लिक्विडेशन हो गए हैं क्योंकि 45-46 पे bitcoin आ गया था 49 से कल ही, और वहाँ पे जो है लॉन्ग्स के ट्रेड लग रहे थे, लेकिन उनको भी जो हाई लेवरेज वाले ट्रेड्स हैं उनको लिक्विडेट किया है। और पिछले एक घंटे में bitcoin ने 17 मिलियन डॉलर के लिक्विडेशन किए हैं लॉन्ग वालों के। इथीरियम ने शॉर्ट वालों के सबसे ज़्यादा किए हैं, 5 मिलियन डॉलर शॉर्ट के हैं, लॉन्ग के 2 मिलियन डॉलर हैं। bitcoin ने 16 मिलियन डॉलर लॉन्ग वालों के ले लिए एक घंटे में, सिर्फ एक घंटे के अंदर इतना बड़ा लिक्विडेशन, ठीक है। और पिछले 24 घंटे में 134 मिलियन डॉलर लॉन्ग वालों के लिक्विडेशन हैं और शॉर्ट वालों के हैं 64 मिलियन डॉलर के। 200 मिलियन डॉलर का फिर से लिक्विडेशन पिछले 24 घंटे में हो चुका। तो बिल्कुल नेक्स्ट हम बात करेंगे टोकन की, टोकन फाई की। पंप आता हुआ टोकन फाई के प्राइस में काफ़ी टाइम के बाद, जब से मार्केट में आया बहुत सारी लिस्टिंग हुई है और फाइनली इस कॉइन के अंदर अब पंप आ रहा है। आज ही अभी अब अगर आप देखेंगे चौबीस परसेंट का जंप, एक गाड़ी जरूर स्टार्ट हुई है क्योंकि फ्लोकी इनू और टोकन फाई बिग स्क्रीन के ऊपर छाने वाले हैं ना, तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो होने वाली हैं और उसका रिजल्ट टोकन फाई के प्राइस पे दिख रहा है। तो जहां एक तरफ bitcoin में डंप है, वहीं इथीरियम लिक्विडेशन कर रहा है शॉर्ट्स वालों के। bitcoin ले गया लॉन्ग वालों के और इथीरियम ले रहा है शॉर्ट्स वालों के। और इथीरियम बुलिश यहाँ पे देखने को मिल रहा है। 2650 डॉलर के लेवल हैं, 2700 डॉलर के लेवल को भी ब्रेक कर दिया है। और इथीरियम की जो चाल चल रही है, डेफिनेटली इथीरियम हमको जल्द 3000 से 3500 डॉलर की जो रेंज है वो ब्रेक करता हुआ दिख सकता है। मतलब जो लेवल है वो हमको यहाँ तक आते हुए दिख सकते हैं। तो 3000 से लेके 3500 डॉलर प्राइस इथीरियम का हम जल्दी देखेंगे। bitcoin अगर थोड़ा सा और ट्रैक पे आता है, 50-55 की रेंज दिखती है डेफिनेटली, क्योंकि इथीरियम इस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा बुलिश है और वेल्स ने कंटिन्यू अरबों के इथीरियम खरीदे हैं एक महीने में। तो कुछ बड़े मूवमेंट हुए हैं रिसेंटली अभी, अगर हम देखें यहाँ पे एक घंटा भी नहीं हुआ और कितने मूवमेंट हुए हैं। जब 3 से चार हज़ार bitcoin मूवमेंट होने लग जाए तो वॉलेटिलिटी रहती है मार्केट में, और अब तो 4800 हैं, कुछ एक दो ट्रांसफ़र और हैं जिसके अंदर 3000 और हैं, ठीक है। तो टोटल 10 से 11,000 लगा लीजिए और पिछले 24 घंटे में तो न जाने कितने मूवमेंट हो चुके हैं। तो ये 4800 bitcoin 221 मिलियन डॉलर के हैं, ये जाते हैं Coinbase से अननोन वॉलेट के अंदर। नेक्स्ट हम बात करेंगे bitcoin स्पॉट ईटीएफ का अप्रूवल मिल गया है, bitcoin की हाल्विंग होने वाली है अप्रैल में। लेकिन इसके अलावा Ethereum ETF, bitcoin ETF मिल गया है तो Ethereum ETF बाकी है। और यहाँ अगर आप देखेंगे BlackRock Ethereum ETF is next. तो Ethereum ETF के लिए बहुत सारों ने फाइल किया हुआ है। अगर आप देखो वैनिक है, ARK है, हैशडेक्स, ग्रे स्केल, इन्वेस्को, और इनकी फाइनल डेडलाइन है पाँचवें मंथ की है, यानी मई मंथ की। अगर तो उम्मीद है कि मई के अंदर, मई 2024 में Ethereum ETF यानी bitcoin halving के बाद Ethereum ETF का सरप्राइज भी है। अभी बहुत सारे सरप्राइज बाकी हैं इस 2024 में और ये सरप्राइज छोटे मोटे नहीं है, बहुत बड़े सरप्राइज हैं। नेक्स्ट अपडेट है शिबा इनू के बॉन्ड टोकन को लेके। शिब आर्मी चाहती है यहाँ पे wants Coinbase to list Shibarium gas token. तो Coinbase लिस्टिंग को लेके कयास लग रहे हैं, अब होगी या नहीं होगी, होगी तो कब तक होगी ये सिर्फ Coinbase जानता है, ठीक है। मार्केट के अंदर बहुत सारे क्रिप्टोज अपना जो है लेवल बना रहे हैं, बहुत सारे नए क्रिप्टोज भी हैं और पिछले 90 दिन के अंदर यानी अक्टूबर से लेके अब तक बहुत ज़्यादा पंप हुए हैं, है ना। हमने हीलियम को देखा, नियॉन को देखा और Myro भी इस लिस्ट में आता है। 0.1 डॉलर का प्राइस है और पिछले 90 डेज़ के अंदर, तीन महीने के अंदर इसका जो प्राइस बढ़ा है वो बढ़ा है 2700, यानी तकरीबन तकरीबन 3000% प्रॉफिट दे चुका है अपने होल्डर्स को पिछले 90 दिन के अंदर, जो कि अपने आप में बहुत बड़ा नंबर है, 3000% का रिटर्न। और कुछ ऐसा ही किया है मैटिस ने। मैटिस ने भी 90 दिनों में 850% का जंप किया है और कुछ लिस्टिंग्स भी हुई हैं इसकी और अभी अपने हाई लेवल पे चल रहा है 105 डॉलर पे और 110, 115 डॉलर के अराउंड लेवल आया और कहाँ से 11 डॉलर से, ठीक है, तो ऑलमोस्ट हज़ार परसेंट तक पहुँचने वाला है। तो आज की इस वीडियो को करेंगे यहीं पे एंड। किसी भी crypto में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी होती है। और नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम एक्स के लिंक हैं, ज्वाइन कीजिए, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।